आईपियल 2022 में पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी हारने वाली टीम के खिलाडी को मैन अब दा मैच चुना गया जी हाँ दोस्तो संदैजित हैदरबाद की ओर से गुजराट टैटन्स के पाँच खिलाडियों को पवेलियन भेजने वाले तेज गिनबाज उमरान मलिक को मैन अब दा मैच चुना जो कि डिसीजन काफी जादा आश्चरे जनक था क्योंकि राशिद न अच्छी बले बाजी करी थी वरिद्यमान शाह ने रनों की बरसात करी थी लेकिन उमरान मलिक ने जो पांच विकट चटकाई थी वो कहीं न कहीं एक टरनिंग पॉइंट था पूरे मुकाबले का आपको बता दें किस तरीके से उमरान मलिक हारदिक पंडिया और राशिद खान की एक तस्वीर ऐसी वाइरल हो रही है जो देखकर फैंस काफी जादा यहाँ पर मीम्स बनाते नजर आ रहे हैं दर असल दोस्तों इस तस्वीर में देख सकते हैं कि उमरान मलिक हारदिक पंडिया की वाइफ नताशा से माफी मांगते नजर आ रहे हैं आखिर ऐसा क्यों हुआ दर असल दोस्तों आप सभी को बता देएं कि हारदिक पंडिया जब बलेबाजी करने के लिए थे तो एक गेंदेशी थी जो हारदिक पंडिया खुला गई थी उमरान मलिक की उमरान और हरदिक की ये बहस होती उससे पहले उमरान ने माफी मांग ली क्योंकि उनको पता है हरदिक पंडिया को बहुत तेज लगी थी और ये देखकर नताशा भी डर गई थी जो कि स्टेने बैटी थी और उमरान ने जो पांच विकट चट काये थे उनसे तो पुरा रुख पलटी गया था हैदराबाद का आखरी ओर में बचाने के लिए 22 रन थे लेकिन मारको यैंसर ने 25 रन लुटा दिये तो हैदराबाद हर गई लेकिन उमरान मलिक ने अपना काम पूरा किया उसके बाद हरदिक और यहाँ पर राशिद खान साथी साथ और उमरान मलिक तीनों मजाग मस्ती करते नजर आए और उमरान मलिक तस्वीरों में आप देख सकते हैं जो कि स्टेन बैटी है नताशा उनसे माफी मांगते नजर आए क्योंकि हर्दिक को गेंद सच मुछ तेज लगी थी और यही नहीं गेंद लगने की बात तो छोड़ी है बलकि गुज आशा जो कि स्टेन ने बैटी थी और जब हार्दिक पंडिया गेंद लगी थी तो काफी सहम सी गई थी वो वीडियो भी जम कर वारल हो रही है नेक्स्ट नैन स्पोर्ट्स के रिए